अगर आप सरकारी नौकरी की चाह रखते हैं और सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो है। नौकरी का पता कार्यक्रम में आज बात करेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती के बारे में। यूपी पुलिस में कांस्टेबल की साठ हजार दो सौ चौवालीस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आवेदन की प्रक्रिया 27 दिसंबर 2023 से शुरू होगी। अप्लाई करने की लास्ट डेट 16 जनवरी 2024 है। फीस जमा करने और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 18 जनवरी 2024 है। आप आधिकारिक website U double P B P B dot G O V dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती में 25 लाख आवेदन आने की उम्मीद है। रिक्त पदों में 24,102 पद अनारक्षित हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए 6,024 पद, ओबीसी के लिए 16,264 पद, एससी के लिए 12,650 पद और एसटी के लिए 1,204 पद हैं। आवेदन फीस चार सौ रुपये निर्धारित की गई है। अब आपको भर्ती से जुड़ी 10 खास बातें बताने जा रहा हूं। नंबर वन, यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती में आयु सीमा में कोई छूट नहीं दी जाएगी। नंबर टू, योग्यता। इन पदों के लिए आपका बारहवीं यानी इंटर पास होना जरूरी है। डोएक से ओ लेवल वाले अभ्यर्थियों, एनसीसी बी सर्टिफिकेट व प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की सेवा वाले उम्मीदवारों को प्रेफरेंस मिलेगा। नंबर थ्री, आयु सीमा। पुरुषों के लिए 18 वर्ष से 22 वर्ष, महिलाओं के लिए 18 वर्ष से 25 वर्ष। एससी, एसटी, ओबीसी वर्ग के उम्मीदवारों को अधिकतम आयु में पाँच पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। आयु की गणना 1 जुलाई 2023 से होगी। यानी ऐसे पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिनका जन्म 2 जुलाई 2001 से पहले और 1 जुलाई 2005 के बाद ना हुआ हो। यानी ऐसी महिला अभ्यर्थी आवेदन कर सकती है जिनका जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे से पहले और 1 जुलाई 2005 के बाद ना हुआ हो। शारीरिक मानक। पुरुषों के लिए सामान्य ओबीसी एससी वर्ग के उम्मीदवारों की लंबाई कम से कम एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीना बिना फुलाए कम से कम उन्यासी सेंटीमीटर हो और फुलाकर कम से कम चौरासी सेंटीमीटर हो। एसटी वर्ग के उम्मीदवारों की लंबाई 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीना बिना फुलाए कम से कम 77 सेंटीमीटर हो और फुलाकर कम से कम बयासी सेंटीमीटर हो। महिलाओं के लिए सामान्य ओबीसी एससी वर्ग के उम्मीदवारों की लंबाई कम से कम एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। एसटी वर्ग के उम्मीदवारों की लंबाई कम से कम एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। वजन कम से कम 40 किलोग्राम होना चाहिए। नंबर फोर, चयन। लिखित परीक्षा और फिजिकल टेस्ट के आधार पर आपका चयन होगा। नंबर फाइव, यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा ओएमआर शीट पर ऑफलाइन मोड से होगी, यानी परीक्षा कंप्यूटर मोड सीबीटी टाइप नहीं होगी। ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे और ओएमआर शीट पर गोलों को भरना होगा। नंबर सिक्स, एग्जाम पैटर्न। लिखित परीक्षा 300 अंकों की होगी। इसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक व मानसिक योग्यता, मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि, तार्किक क्षमता के प्रश्न होंगे। कुल डेढ़ सौ प्रश्न होंगे। नंबर सेवन, गलत उत्तर देने पर निगेटिव मार्किंग भी होगी। एक गलत उत्तर पर आधा अंक काटा जाएगा। नंबर एट, फिजिकल टेस्ट। लिखित परीक्षा में अगर आप पास होते हैं तो आपको फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। पुरुषों को 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर की दौड़ लगानी होगी और महिलाओं को 14 मिनट में दो दशमलव चार किलोमीटर की दौड़ लगानी होगी। नंबर नाइन, आरक्षण केवल यूपी के मूल निवासी को मिलेगा। Number ten, final merit list लिखित परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर निकाली जाएगी। इस भर्ती में कोई इंटरव्यू नहीं होगा और कोई वेटिंग लिस्ट तैयार नहीं होगी। विस्तृत जानकारी के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। darsh news के इस खास सेगमेंट में फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, इसीलिए देखते रहें darsh news.